नमस्कार, Laxmi Narayan Jyotish Kendra में आप सभी का स्वागत है। मैं आचार्य डॉक्टर एपी शुक्ला। आज का हमारा विषय चंद्र, चंद्र पर्वत और चंद्र क्षेत्र की बात करेंगे। चंद्रमा का क्षेत्र अगर कहा जाए, यह हिस्सा चंद्रमा का क्षेत्र कहलाता है। चंद्रमा एक ऐसा ग्रह है, या फिर कह लीजिए ऐसा जरूरी ग्रह है, जिसका प्रभाव अगर कहा जाए सूर्य और चंद्रमा, जिसका प्रभाव अगर कहा जाए हमारे ऊपर सबसे ज्यादा पड़ता है। चंद्रमा को ज्योतिष में मन कहा गया है। मन हारे सब हार, मन जीते सब जीत। जो मन हार गया वो जीवन में कुछ नहीं कर सकता, और मन से जो जीत गया वो जीवन में कितने भी कठिनाई आए, कितनी भी समस्याएं आए, कहीं ना कहीं उससे पार पा जाएगा। किसी का मन अच्छा है तो जीवन में तरक्की करता है। मन का मतलब ऐसा भी समझ सकते हैं कि अगर उसकी सोच अगर कहें तो सकारात्मक है तो वो जीवन में तरक्की करता है। जिन लोगों का मन अच्छा नहीं है, या फिर कह लीजिए नकारात्मक सोच है, तो कहीं ना कहीं जीवन में संघर्ष, बहुत ज्यादा संघर्ष को ये दिखाता है। सकारात्मक और नकारात्मक अगर कहें, नकारात्मक का मतलब बहुत सारे ऐसे लोग डर जाते हैं पहले से कि होगा नहीं होगा, अभी चीजें शुरू नहीं हुई और उससे पहले होगा कि नहीं होगा। ये कहीं ना कहीं बुरे चंद्रमा को दिखाता है। चंद्रमा अगर खराब होगा तो सोने में दिक्कत करता है। सोने में मतलब जो हम लोग रात में सोते हैं। पीड़ित होगा तो कहीं ना कहीं यह भी कहा जाता है नींद बहुत आएगी या नींद आएगी नहीं। खाना, खाने पीने का कोई समय नहीं होता। अपने काम के प्रति कहीं ना कहीं वफादार कम होते हैं। करने गए थे ये काम और करके चले आए, मिल के चले आए, लोगों के साथ घूम टहल के चले आए और अपना काम नहीं किया। नियमित रूप से अगर कहा जाए चंद्रमा का प्रभाव सबसे ज्यादा पड़ता है हमारे शरीर में। अगर चंद्रमा पीड़ित होगा आलस्य देगा, मन उदास रहेगा, डिप्रेशन तक व्यक्ति जा सकता है। भले चंद्रमा में चंद्रमा की महादशा हो या कह लीजिए चंद्रमा की अंतर्दशा भी चल रही है, तो समय के अनुसार ये समस्याओं को ये इंगित करता है। किस तरीके से हाथ में ये सारी चीजें देखें कि चंद्रमा अच्छा है, कौन से ऐसे योग हैं जो चंद्रमा को अच्छा बताते हैं और कौन से ऐसे दुर्योग हैं जिसे कहा जाएगा कि चंद्रमा कमजोर है। इन इन चीजों का लाभ मिलेगा या इन इन चीजों में आपको सावधानी रखनी है। चंद्रमा खराब होगा तो लो बीपी, या चंद्रमा पीड़ित हो रहा है उस समय पे तो लो बीपी, लो बीपी का शिकार करेगा, चाहे वो केतु से दृष्ट हो या केतु या राहु से साथ बैठा हो। राहु खराब है, सूर्य और चंद्रमा अगर कहा जाए कमजोर है, तो ऐसे लोगों को यश नहीं मिलता। किसी के लिए कितना भी कर ले, कितना भी किसी के लिए कर ले, उसका यश नहीं मिलेगा। चलिए कार्यक्रम को शुरू करते हैं। हस्त रेखा में किस प्रकार से हम ये देखें कि चंद्रमा हमारा अच्छा है या खराब है, कौन से ऐसे निशान हैं जो ये दिखाते हैं कि लाभ है या हानि है।
देखिए, चंद्रमा का क्षेत्र मैंने जो बताया, ये आपकी हृदय रेखा है। इतना क्षेत्र अगर कहा जाए चंद्रमा का होता है। एक बात, अगर आपका हाथ का ये हिस्सा सामान्य उठा है, बहुत ज़्यादा उठाना है और बहुत ज़्यादा ठप दबाना हो और हल्का सा गोलाई में है, तो ऐसे में कहा जाएगा कि आपका चंद्रमा अच्छा है। कहीं ना कहीं चंद्रमा को बल इन चीज़ों से देखा जाता है। इसके बाद अगर कहें ये हिस्सा आपका जो है, ये हिस्सा आपका ज़्यादा उठा है और ये हिस्सा आपका दबा है, मतलब आपके पर्वत शनि है, गुरु है, सूर्य है, बुध है, ये पर्वत अगर कहा जाए इसके मुकाबले चंद्रमा से इतने हिस्से के मुकाबले अगर कहें तो ज़्यादा उठे हैं, या आप ऐसे समझ लीजिए कि इतना पार्ट कर लीजिए। अगर ये हिस्सा आपका ज़्यादा उठा है इसके मुकाबले तो भी कहा जाएगा कि व्यक्ति को जीवन में संघर्ष करना पड़ेगा। मानसिक पीड़ा को भी दिखाता है समय के अनुसार। अगर ये हिस्सा आपका जो है सामान्य उठा है और ये भी हिस्सा सामान्य उठा है तो बेहद अच्छा है। अगर ये हिस्सा आपका ज़्यादा उठा है और ये हिस्सा कम उठा है तो जल्दबाजी मत करिएगा किसी भी काम में। कोई भी काम करिएगा आराम से, धैर्य से, तसल्ली से करिएगा, चीज़ें आपको मिलेंगी, उसमें कोई दो राय नहीं है, चीज़ें मिलेंगी, उसमें संदेह नहीं है। अब कुछ निशान की बात करते हैं जो चंद्रमा पे बनते हैं, और वो निशान अगर कहा जाए, भाई हर आदमी के हाथ में अगर कहा जाए तो अलग-अलग तरीके के निशान होते हैं। किसी में स्टार बन रहा है, किसी पे त्रिकोण बन रहा है, किसी में वर्ग बन रहा है, अलग-अलग तरीके के। ऐसे कुछ बिंदुओं पे बात करेंगे, चाहे वो त्रिशूल हो, चाहे वो तिलदाग धब्बा हो, या अन्य कोई स्टार, अन्य कोई निशान अगर चंद्रमा पे हैं तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा हमारे जीवन में। देखिए, एक रेखा अगर चंद्रमा पे है और इस तरीके से रेखा है, सीधी हो सकती है या थोड़ा सा गोलाई में है। अगर थोड़ा सा गोलाई में है तो ज़्यादा अच्छी है, अगर सीधी है तो भी अच्छा है। ये कहीं ना कहीं राजयोग को दिखाती है। रेखा अगर कहीं एक आकार की मोटी या पतली हो, मतलब ऊपर जाके अगर मोटी हो रही है तो ये कहा जाएगा कि व्यक्ति बहुत कुछ कमाएगा लेकिन उसका कुछ नहीं होगा। अगर ये ऊपर है उस धन का भोग नहीं कर पाएगा। अगर सामान्य आकृति की है तो ये कहा जाएगा कि ठीक है, धन कमाएंगे, उसका भोग भी करेंगे। अगर ये रेखा सामान्य आकृति, आकृति की है तो ऐसे में ये भी कहा जाता है ऐसे लोगों के जीवन में घटनाओं का पूर्वाभास हो जाता है, पहले से चीज़ें का एहसास हो जाता है कि मेरे साथ कुछ गलत या अच्छा जो भी चीज़ें हैं वो कहीं ना कहीं एहसास हो जाता है। कारण कुछ भी हो सकता है, चाहे वो सपने में या कोई भी कारण हो सकता है, एहसास हो जाएगा। धर्म, धन और कर्म के लिए बेहद अच्छा है। काम जो करते हैं कर्म कहलाता है। धन के लिए अगर कहा जाए बहुत अच्छा कहलाएगा, उसमें कोई दो राय नहीं है। इस जगह पे स्टार का साइन, रोग को दिखाता है, शारीरिक आंतरिक ऊर्जा में कमी को दिखाता है, संतान को लेकर चिंताओं को दिखाता है, हार्मोन से संबंधित समस्याओं या गुप्त रोग को दिखाता है। और खासकर अगर कहा जाए पुरुषों में भी है पाइल्स की समस्या, महिलाओं को विशेषकर अगर कहा जाए इन सब अगर ये है तो सावधानी रखें, पानी का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करें। पूर्णिमासी की रात में एक पात्र ले लीजिए, ठीक है, उस पात्र में जल भर लीजिए, उसमें चंद्रमा को देखिए पूर्णिमासी की रात में 15 मिनट, 10 मिनट, 20 मिनट, जितने देर बैठ पाइए, बेहद असर पड़ेगा। अगर यहाँ स्टार है, ऐसे लोगों को नदी, नहर, पोखर में नहाने से अपने आप को बचा के चलना चाहिए। उससे भी ज़्यादा मैं कहूँगा खतरनाक जिसे कहा जाएगा, अगर स्टार है उसके ऊपर तिल है तो ज़्यादा खतरनाक है। मैं बिल्कुल ये कहूँगा अगर ये है तो नदी, नहर, नाला, ठीक है, समुद्र, इन सब जगहों पे नहाने से बचेगा। और जिन लोगों के लिए है हाथ में ये है, उसके ऊपर से स्टार, स्टार है या फिर उसके ऊपर तिल बन रहा है या इस टाइप से भी हो सकता है। एक रेखा बनी, उसके ऊपर तिल बना, ऊपर से रेखा कट रही, नीचे से कट रही है, तो थोड़ा उम्र अगर आपकी हो गई है तो ये एहसास आपने किया होगा पानी का, नहाने गए कहीं ना कहीं जो है, मुझे खुद नहीं पता, मुझे ऐसा एहसास हुआ कि कोई मुझे नीचे खींच रहा है। ये वाली स्थितियां ये बनाता है, ये स्थितियों को ये दिखाता है। अगर इस जगह पे स्टार है तो ऐसे में कहा जाएगा कि हित्रता मित्रता कम होगी। बहुत ऐसे लोग अगर कहा जाए तो बहुत ज़्यादा किसी के पीछे चाटुकारिता नहीं कर पाते। और कहीं ना कहीं ये भी कहा जाता है ऐसे लोग व्यर्थ के कामों में अपने धन का नुकसान, अपने समय का नुकसान भी करते हैं। याददाश्त में कमी को भी इंगित करता है। ऐसे लोग अगर कहा जाए, अगर इस जगह पे स्टार है, एक तरफ तो मैं ये कह रहा हूं याददाश्त में कमी, और दूसरी तरफ ये भी मैं कहूंगा ऐसे लोग गहराई तक सोच सकते हैं। बस दिमाग सही दिशा में रखें, कर बहुत कुछ सकते हैं, बस सही दिशा में चलें। अगर इस जगह पे स्टार है तो ये कहा जाएगा कि व्यक्ति किसी भी काम को गहराई तक सोच सकता है, शोध कर सकता है, वैज्ञानिक बन सकता है, रिसर्चर बन सकता है। ये इसके लिए अच्छे संकेत हैं, रिसर्च के लिए, शोध के लिए। देखिए कोई भी काम है, जैसे हम बिजनेस करते हैं, आप बिजनेस करते हैं, फला बिजनेस करता है, तो उसकी बारीकियां इससे सब लोग समझते हैं, ठीक है। बस अपना दिमाग सही दिशा में लगाए। इसके बाद एक प्रश्न आता है कि यहां पर क्रॉस होना, और क्रॉस कटा पिटा ना हो, अगर स्पष्ट साफ है, टूटा उटा नहीं है या तिल दाग धब्बा नहीं है, ऐसे लोग सत्यवादी होते हैं। और ऐसे लोग अगर कहा जाए नटवरलाल होते हैं। दोनों चीजें मैं कहूंगा। सत्यवादी कहां पर? अपने काम के लिए, काम के प्रति जुझारू होना। और नटवर लाल कहाँ, अपना केवल इससे मैं ये लूं उससे मैं दे लूं, कहीं ना कहीं दिखावे को भी ये दिखाता है। जिंदगी बड़ी उलझी हुई होती है, लोगों को समझने में समझ नहीं पाएंगे क्या है। एक रुपए जेब में है और दस रुपए लोगों को लगेगा इसकी जेब में है, मतलब एक लाख रुपए जेब में है या एक रुपए जेब में है, लोगों को लगेगा अरे इसके पास तो सौ लाख रुपए हैं या सौ रुपए होंगे। ये स्थितियों को भी ये दिखाता है। यात्राएं बहुत करते हैं ऐसे लोग, चाहे वो धार्मिक हो चाहे किसी प्रकार की यात्रा हो। नौकरी या व्यवसाय दोनों में ही अगर जो भी कर रहे हैं वो सफलता को इंगित करता है। बस एक चीज का ध्यान रखिएगा, इस जगह पे किसी प्रकार का जाल ना हो। शनि के क्षेत्र में खूब तरक्की करेंगे, उसमें कोई दो राय नहीं है। किस तरीके से किसी को हैंडल करना है, किस तरीके से अपनी बात को रखना है, किस तरीके से अगले को मनाना है, ये ऐसे लोगों को पता होता है। मैंने नटवर लाल इसीलिए कहा, आज के युग अगर कहा जाए पैसे से संबंधित चीजों का युग है। अगर पैसा जरूरी है तो ऐसे लोग अगर कहा जाए नटवर लाल बनने में भी देर नहीं लगाते। धन के दृष्टिकोण से अच्छा है, बहुत अच्छा है, उसमें कोई दो राय नहीं है। अगर इस जगह पे ट्रायंगल है, अगर इस जगह पे ट्रायंगल है, गुप्त विद्या, jyotish, धर्म कर्म से संबंधित शिक्षा, इसका शौक होता है ऐसे लोगों को। jyotish ज्ञान का शौक होता है, गहराई तक सोच सकते हैं किसी भी चीज को, रिसर्च की क्षमता होती है। परिवार को समय कम देना या परिवार से यश ना मिलना या परिवार से दुखी होना, ये इसको भी दिखाता है। कारण कुछ भी हो सकता है। विदेश यात्रा या यात्राओं से संबंधित चीजों को ये इंगित करता है। अगर विदेश जाना चाह रहे हैं, विदेश से संबंधित काम करना चाह रहे हैं, उसके लिए भी अच्छा है। राजनीति करना चाहते हैं उसके लिए अच्छा है। बस ये साफ बने, टूटे फूटे ना, कटे पिटे ना। व्यवसाय भी व्यक्ति करता है तो उसमें भी सफल होता है। मान सम्मान, प्रतिष्ठा इत्यादि चीजों को भी दिखाता है। अगर मैं कहूं त्रिकोण किसी प्रकार का, देखिए जो भी मैं रेखाएं बता रहा हूं, जो भी चीजें मैं बता रहा हूं, अगर उस जगह पे तिल दाग धब्बा है तो खराब है। इस चीज का ध्यान रखिएगा। अपने से जो है आप इसको लगा लीजिएगा, बार बार जैसे मुझे ना बोलना पड़े, इस चीज दिमाग में रखिएगा। पुरुष अपने सीधे हाथ को देखें, महिलाएं अपने उल्टे हाथ को देखें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा दीजिएगा। ये ऐसा ज्ञान है, हर किसी को इसका जो है प्रभाव या फायदा मिल सके। jyotish अगर कहा जाए तो कोई चमत्कार नहीं है, कोई चमत्कार नहीं है। jyotish को जो लोग चमत्कार कहते हैं वो उनकी भूल है। बहुत सारे लोग 24 घंटे में ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, फला तांत्रिक फला तांत्रिक, कुछ नहीं।
jyotish आपको दिशा दिखाना, jyotish के अंतर्गत व्यक्ति को दिशा दिखाना, अगर कोई समस्या है तो उससे संबंधित उपाय बताना, केवल वो भी उपाय चमत्कार नहीं। ये चीज मान के चलिएगा, दशा, अंतर्दशा या ग्रहों की स्थितियां जो है अगर प्रभावी हैं, उस समय पे उपाय व्यक्ति कर रहा है तो लाभ जरूर मिलेगा, उसमें कोई दो राय नहीं है। अगर इस जगह पे आपके जो है वृत्त है, गोला है, गोला अगर है तो ये मानसिक स्थितियों में विकार उत्पन्न करता है, तनाव देता है। अगर गोला दबा हुआ है, ये हिस्सा जो है गोला है, उसके बाद दब भी रहा है, तो ऐसे में कहा जाएगा अच्छा नहीं है। इसके साथ में अगर इस जगह पे जाल है, दो तीन रेखाएं जो एक दूसरे को काट रही हैं, ये मानसिक स्थितियां या मानसिक पीड़ा को बढ़ाएगा। ऐसे लोग अगर कहा जाए एक जगह पे टिक नहीं पाते, किसी भी काम को, कोई भी काम हो, इतना उसमें हावी हो जाएंगे या अपने आप पे उस काम को इतना हावी कर लेंगे कि काम बनते बनते जो है बिगड़ जाता है। किसी से बात करना है तो कहो रात में बारह बजे फोन मिला दिया और वो व्यक्ति अगला जो है गुस्सा आ रहा है, अरे इतनी रात में क्यों फोन कर दिया भाई, बनता बनता काम जो है बिगड़ गया। एक उदाहरण मैं दे रहा हूं। लड़ाई झगड़े से ऐसे लोगों को बचा के चलना चाहिए। धन से संबंधित चीज़ों में जीवन में कम से कम दो से तीन बार जो है नुकसान अच्छी मात्रा में होता है। एक यहाँ पर एक विशेष चिन्ह होता है जो व्यक्ति को बेहद सफल करता है। ये मछली का निशान है। मैंने बहुत स्पष्ट बनाया है, बहुत लोगों के हाथ में ऐसा होता है, बहुत लोगों के हाथ में थोड़ा इधर उधर होता है। अगर ये मछली का निशान है, टूटा फूटा नहीं है, ऐसे में कहा जाएगा भाग्य को तेजी से बढ़ाएगा। पहले नहीं था, बनना स्टार्ट हुआ तो मान के चलिए जो है एक डेढ़ दो साल के अंदर धीरे धीरे आपकी तरक्की या तरक्की होना शुरू हो जाएगा। सभी कार्यों में नियमानुसार ऐसे लोग करते हैं। विदेश यात्रा के लिए बेहद अच्छा योग है, विदेश और विदेश में सफलता के योग बनाता है। पारिवारिक जिम्मेदारियों को ऐसे लोग निभाते हैं, उसमें कोई दो राय नहीं है। महिला के लिए वैवाहिक जीवन का सुख मिलता है अगर महिलाओं को उल्टे हाथ में है तो। कहीं ना कहीं जीवन साथी अच्छा होगा, तय है। वैवाहिक जीवन के बाद दोनों की तरक्की होगा, ये भी तय है, उसमें कोई दो राय नहीं है। बस संतान में देर मत करिएगा, संतान लेट, संतान लेट इत्यादि चीज़ों को भी ये इंगित करता है। और खासकर अगर कहा जाए समय से अगर पहली संतान हो जाती है तो दूसरी संतान में भी सावधानी रखिएगा। बस धन के लिए, काम के लिए, मान सम्मान, प्रतिष्ठा इत्यादि चीज़ों के लिए ये बेहद अच्छा संकेत है, जिसे कहा जाएगा अच्छा नहीं, बेहद अच्छा। अभी मैं बात कर रहा था तिल दाग धब्बे की।
देखिए, इतने हिस्से में जिन लोगों का तिल दाग धब्बा है, दो तरीके से आप समझिएगा इसको। एक है बचपन से है और वो तिल अगर कहा जाए तो फैल गया है, भूरा भूरा होके फैल रहा है, तो उसका प्रभाव इतना नहीं होगा। अगर तिल बन रहा है या बना है या दो चार साल में बना है, और खासकर अगर कहा जाए लाल तिल है तो बेहद खराब है, काला तिल है और छोटा सा तिल है, बहुत चौड़ा और फैला हुआ तिल का कोई मतलब नहीं होता है, या ब्राउन हो जाता तो उसका कोई मतलब नहीं होता है। अगर पॉइंटेड तिल है, बहुत पतला सा, महीन सा, गहरा सा दिखाई देता हुआ तिल है, तो वो नुकसान करेगा, ये तय है। रोगों को बढ़ाएगा। इस जगह पे अगर तिल दाग धब्बा है तो रोगों को बढ़ाएगा। ऐसे लोग शराब के आदी हो जाते हैं। ऐसे लोगों को शराब मदिरा पान से अपने आप को हमेशा बचा के चलना है, नहीं तो ऐसे लोगों की किडनी पे असर पड़ता है, खून से संबंधित बीमारी को दिखाता है। किडनी से संबंधित चीज़ों के लिए बेहद खराब कहा गया है। माता के स्वास्थ्य का ऐसे लोगों को ध्यान रखना चाहिए। अगर आपके हाथ में है तो आपकी माता का स्वास्थ्य जो है उतार चढ़ाव बना रहता होगा। पड़ोसियों से ऐसे लोगों की नहीं पड़ती है, जहां पर भी रहेंगे, जहां पर जहां पर काम करेंगे, कहीं ना कहीं तनाव कुछ ना कुछ बना रहेगा। साझेदारी में काम ऐसे लोगों को बहुत सोच समझ के, बहुत देख दाख के करना चाहिए। साझेदारी से संबंधित चीज़ों के लिए भी अच्छा नहीं कहा गया है। कुछ मैंने बिंदु बताए आपके चंद्रमा से संबंधित। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब या फॉलो कर लीजिएगा और अगर वीडियो अच्छा लगा तो उसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। परमात्मा आप सभी को स्वस्थ रखे, सुरक्षित रखे। अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।